Hello my friends, welcome back to my channel. आज के इस वीडियो में हम लिखने वाले हैं christmas त्योहार पर 300 शब्दों में निबंध। और दोस्तों, वीडियो देखने के बाद अगर यह निबंध आपके लिए हेल्पफुल होता है तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। निबंध christmas 25 दिसंबर। परिचय। christmas ईसाइयों का प्रमुख त्योहार है जिसे ईसाई समुदाय द्वारा सर्दियों के मौसम में बहुत धूमधाम और खुशी के साथ मनाया जाता है। यह त्योहार हर साल 25 दिसंबर को मनाया जाता है। इस दिन भगवान ईसा मसीह का जन्म हुआ था, जिन्हें हम यीशु मसीह या जीसस क्राइस्ट के नाम से भी जानते हैं। ईसाई धर्म को मानने वाले अनुयायी इस दिन का बेसब्री से इंतजार करते हैं। कैसे मनाया जाता है christmas? सभी इस त्योहार को बड़े उत्साह और कई तरह की तैयारी और सजावट के साथ मनाते हैं। सभी अपने घर और चर्च को सजाते हैं। सभी अपने घरों में christmas ट्री पेड़ रखते हैं और इसे रंगीन सितारों से सजाते हैं। रात के 12 बजे सभी प्रार्थना के लिए चर्च जाते हैं। इसके बाद ही christmas का त्योहार शुरू होता है। सभी ईसाई अनुयायी एक दूसरे को christmas की बधाई देते हैं और मिठाई खिलाते हैं। बच्चे इस त्योहार का बेसब्री से इंतजार करते हैं क्योंकि christmas के दिन सांता क्लॉज आता है जो बच्चों को ढेर सारे उपहार देता है। सांता क्लॉज को देखकर बच्चे बहुत खुश हो जाते हैं। christmas की छुट्टी या अवकाश। इस त्योहार पर सभी christmas की छुट्टी या अवकाश का लाभ उठाते हैं क्योंकि इस दिन सभी सरकारी स्कूल, कॉलेज, विश्वविद्यालय और कार्यालय आदि की छुट्टी होती है ताकि इस त्योहार को सभी धूमधाम और खुशी के साथ मना सकें। लेकिन इस त्योहार में कई स्थानों पर छुट्टी होने के बावजूद christmas का त्योहार बड़े धूमधाम से मनाया जाता है, जैसे स्कूल, कॉलेज, विश्वविद्यालय और कार्यालय आदि। निष्कर्ष। यह त्योहार दुनिया भर में ईसा मसीह के लाखों अनुयायियों को पवित्रता का संदेश देता है और उनके द्वारा निर्धारित मार्ग और उच्च मानकों का पालन करने के लिए प्रेरित करता है। यह त्योहार हमें सच्चाई और सद्भावना के मार्ग पर चलने के लिए हमेशा प्रेरित भी करता है। पूरा वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।